हेलो हाँ जी। इस बार ये जो भर्ती है, ये उत्तर प्रदेश की भर्ती है और ये भर्ती जो है प्रवक्ता वर्ग के लिए यानी कि पीजीटी के लिए है, ठीक है? अब इसकी डिटेल जो है मैं एक एक करके बताती जाऊँगी, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। और अगर आपको बाद के लिए सेव करके रखना है तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ कोशिश करूँगी, पीडीएफ का लिंक भी डाल दूँ। तो अब स्टार्ट करते हैं। या ऑनलाइन आवेदन जो है वो इसकी स्टार्टिंग डेट जो है वो twenty ninth October twenty ninth October से स्टार्ट है और फ़ीस जो सबमिशन है वो भी ट्वेंटी नाइन अक्टूबर से स्टार्ट है और अंतिम जो तिथि है यानी कि last date of the submission of the form is twenty seven November को है, यानी कि काफ़ी टाइम है अभी। और यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन भी ट्वेंटी सेवन से ही शुरू हो जाएँगे और फ़ीस सबमिशन जो है वो सबमिट करने की अंतिम तिथि जो फ़ीस वगैरह लेकर है वो थर्टियथ नवंबर तक है, यानी कि काफ़ी लंबा टाइम है। इसके अलावा अदर डिटेल देख लीजिए, यहाँ पर पीजीटी के two thousand five hundred ninety five पद हैं, ठीक है। तो डेट्स तो आपने देख ही लिए हैं और पद यहाँ पर इतने हैं दो हज़ार पाँच सौ पचानवे पद के के लगभग पद हैं, ठीक है। और यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए भारत के नागरिक लिखा गया है, इसका मतलब कोई भी आवेदन कर सकता है, ऐसा नहीं है कि वो उत्तर प्रदेश का ही निवासी हो, ठीक है। आगे डिटेल चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए ये इसकी वेबसाइट है जहाँ पर जाकर आपको आवेदन करना है, ऑनलाइन आवेदन है, ये इसकी वेबसाइट है, ध्यान से देख लीजिए। हाँ, एक बात इंपॉर्टेंट ये है कि विज्ञापन जो है ये एडवर्टाइजमेंट, इसमें जो इतनी भी संख्या दी गई है वो घट बढ़ सकती हैं, यानी कि आगे जाके वैसे घटती कम है, बढ़ सकती, क्योंकि काफ़ी सारी रिक्तियाँ अभी हैंगी प्रशासन में, तो बढ़ सकती है मेरे ख्याल से। वैसे तो जो भी होगा वो आगे देखने को आपको मिलेगा ही, ठीक है। और यहाँ पर क्या है कि जो भी आवेदन आपने किया है वो एक से अधिक विषयों के लिए, यानी पृथक पृथक विषयों के लिए भी एक पर्सन एक से ज़्यादा विषय के लिए भर सकता है। लेकिन यहाँ पर बालक और बालिका वर्ग अलग-अलग से स्कूल बनाए जो हैं कि सिर्फ बॉयज़ के स्कूल हैं, गर्ल्स के स्कूल हैं, मेरे ख्याल से इसी टाइप का है। तो आप किसी भी एक वर्ग के लिए भर सकते हैं और एक सब्जेक्ट के लिए एक वर्ग से आवेदन करेंगे, या तो आप बालिका वर्ग से कर लीजिए उस सब्जेक्ट का, या तो बालक वर्ग से, दोनों में, दोनों वर्ग में आप आवेदन नहीं कर सकते, ठीक है। जो भाषा के जो पेपर हैं वो उसी भाषा में होंगे, मतलब कि हिंदी का पेपर हिंदी में ही आएगा, संस्कृत का संस्कृत में, उर्दू का उर्दू में, कोई दूसरी और भाषा फैसिलिटी नहीं करी जाएगी, ठीक है। इसका मतलब ये है।
अंतिम तिथि वगैरह आपने देख ली है। इसके अलावा आपको आवेदन करने से पहले अपने आवेदन जो पद के लिए आप आवेदन कर रहे हो उसकी सारी डिटेल जो है वो अच्छे से देख लेनी है। लिखित परीक्षा होगी, ठीक है, यहाँ पर इंटरव्यू नहीं है यूपी में अभी फ़िलहाल इन पदों के लिए, ठीक है, तो सिर्फ रिटर्न परीक्षा आपको पास करनी होगी। चलिए आगे मैं आगे की डिटेल आगे स्लाइड पर देती हूँ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो ई डब्ल्यू एस वाले सेक्शन के अभ्यर्थी हैं उनको 10 प्रतिशत का जो है आरक्षण मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो आरक्षण है ये सिर्फ यूपी के लिए, उत्तर प्रदेश के निवासियों के लिए है। इसके अलावा जो कि एडहोक बेसिस के टीचर्स हैं, जो पहले ऑलरेडी एडहोक बेसिस पे लगे, उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, वो इस डिटेल को ध्यान से पढ़ लें, डेट कब उनका ज्वाइनिंग था, कब तक का वैलिडिटी रहेगा, ये सब चीज़ें। इसके बाद जो अभ्यर्थी आवेदन करेंगे, ठीक है, तो उनको ये आवेदन तीस ग्यारह दो हज़ार बीस तक कर देने हैं। उसके पश्चात कोई भी आवेदन या फीस वगैरह स्वीकार नहीं की जाएगी, ठीक है। आवेदन करने के अंतिम जो आप सबमिशन देंगे उसके बाद कोई संशोधन नहीं करने दिया जाएगा, इसलिए प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान से भरें, ठीक है। लिखित परीक्षा है यानी रिटन एग्ज़ाम है और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। लिखित परीक्षा में आप मोबाइल, ब्लूटूथ, पेजर्स, कैलकुलेटर ये सब यूज़ नहीं कर सकते। अगर किसी विद्यार्थी को ये यूज़ करते हुए देखा जाता है तो उसका एग्ज़ाम निरस्त किया जा सकता है, जो कि एक जनरल इन्फॉर्मेशन होती है और जनरल रूल क्राइटेरिया है ये। इसके अलावा ऑनलाइन आवेदन करने में अगर किसी अभ्यर्थी कोई परेशानी हो रही है तो ये हेल्पलाइन नंबर है, आप यहाँ पर बात करके डिटेल से बात कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके बाद आप जो है आवेदन करने के लिए यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन आवेदन करने के संक्षिप्त नियम यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको परीक्षा 2020 के लिए आवेदन यानी ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप भरेंगे, ठीक है, उसके तीन तरह के आपको चरण दिखाई देंगे, यानी तीन लेयर्स हैं इसमें। एक तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का है, दूसरा फ़ी पेमेंट, ठीक है, वहाँ पर आप फ़ी पेमेंट के लिए ऑप्शन यूज़ करेंगे। इसके बाद फॉर्म सबमिशन का है वो करेंगे। तो तीन पार्ट्स में आप इसको सबमिट कर देंगे। और ये जो पेज है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, यहाँ पर सारी डिटेल जो है अच्छे से दी गई है, जिसको आप फॉलो करते हुए आसानी से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब इस शीट पे आप देख सकते हैं यहाँ पर सारा का सारा जो है इस शीट पे सारा डिटेल जो है आपका फ़ी डिटेल है। यहाँ पर जो है सामान्य श्रेणी के लिए आवेदन शुल्क, ठीक है, यानी रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है सेवन हंड्रेड है और फिफ्टी रुपीज़ जो है ऑनलाइन, यानी कि ऑनलाइन जो प्रोसेसिंग होती है उसका जो फ़ी चार्ज होता है वो फिफ्टी रुपीज़ है। टोटल फ़ीस जो है सेवन फिफ्टी है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए सिक्स फिफ्टी है, सिक्स सिक्स हंड्रेड जो है उनका आवेदन शुल्क है, फिफ्टी रुपीज़ उनका ऑनलाइन प्रोसेसिंग फ़ीस है। इसके अलावा पिछड़ा वर्ग के लिए सेवन हंड्रेड और फिफ्टी रुपीज़ प्रोसेसिंग शुल्क है। अनुसूचित जाति के लिए फोर हंड्रेड जो है फ़ी है और प्रोसेसिंग फ़ीस लगभग सबके लिए समान है। बस चेंज ये है कि आपका जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए सेवन हंड्रेड फ़ीस है, आपका ई डब्ल्यू एस के लिए सिक्स हंड्रेड है, पिछड़ा वर्ग के लिए सेवन हंड्रेड सेम फ़ीस है, अनुसूचित जाति के लिए फोर हंड्रेड और अनुसूचित जनजाति के लिए टू हंड्रेड फ़ीस है। प्रोसेसिंग फ़ीस लगभग सबकी बराबर है, ठीक है। इसके अलावा अलग कैटेगरीज जो होती हैं जिसमें आपके स्वतंत्रता सेनानी, भूतपूर्व सैनिक, महिला, विकलांग आदि हैं, वो भी इन्हीं कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही फ़ी सबमिशन करेंगे। यहाँ पर सारी डिटेल लिखी गई है, ठीक है। आप एक बार खुद भी स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। इसके अलावा फॉर्म में आपको जो है फ़ीस सबमिशन है, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट की डिटेल्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं, किस तरह से भरना है सारी है। यहाँ पर पिक के बारे में बताया गया है क्या साइज़ होना चाहिए, ठीक है। और कम कम से कम नहीं तो सेवेंटी परसेंट जो है इस तरह की पिक लगाएँ जिसमें चेहरा अच्छे से दिखे और बहुत छोटा पिक नहीं होना चाहिए। पिक जो आपकी फ़ोटो है बहुत दूर से नहीं ली जा ली जानी चाहिए, ऐसी आ, होनी चाहिए पिक। ये सारी डिटेल जो है फ़ोटो के बारे में ही है, तो पहले इसे पढ़ लें, फिर आप उसी के अकॉर्डिंग अगर ऐसी फ़ोटो है आपके पास है तो आप उसी को लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग ही आप फ़ोटो खिंचवा कर उसके बाद लगाएं। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं हम। इसके बाद इस पेज पे आप देखेंगे तो ये सारा आपका जो एडवर्टाइजमेंट है उसकी डिटेल है। जो आपके सब्जेक्ट दिए हैं ना स्कूल्स वगैरह के, वो बालिका और बालक वर्ग दो वर्गों में सारी की सारी वैकेंसी निकाली गई हैं, जिसमें बालक बालिका वर्ग में कोई भी व्यक्ति किसी एक वर्ग में एक विषय के लिए भर सकता है, यानी एक पर्सन जो है वो एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के लिए आप जो है वैकेंसी को फिल कर सकते हैं, पर एक वर्ग में आप एक ही सब्जेक्ट के लिए फिल करेंगे। अगर आपको दूसरा सब्जेक्ट मतलब आप सेम सब्जेक्ट के लिए बालक वर्ग में और सेम सब्जेक्ट के लिए बालिका वर्ग में, दोनों वर्ग में एक ही सब्जेक्ट के लिए नहीं जा सकते। आप बालक वर्ग में एक सब्जेक्ट के लिए जाएंगे तो बालिका वर्ग में आप दूसरे सब्जेक्ट के लिए फिल करेंगे। और ये बालक बालिका स्कूल के बेसिस पे है, ना कि आपके मेल और फीमेल होने के बेसिस पे। इसको सोच समझ के भरिएगा, ठीक है। कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि बालक वर्ग में पुरुष भर सकते हैं और बालिका वर्ग में केवल लेडीज़ भर सकती हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके अलावा जो न्यूनतम आयु सीमा है वो 21 वर्ष है, ठीक है, और मैक्सिमम 65 है। ये पे ग्रेड है, बहुत ही अच्छा पे ग्रेड है, ठीक है। सेवन्थ पे ग्रेड यहाँ पर एट पे ग्रेड पे ले लिया गया है इसको सारा डिटेल को। उसके अलावा जो आपको अंतिम तिथि का बहुत ध्यान रखना है, शैक्षणिक योग्यता की डिटेल आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आगे मैं वो भी स्लाइड्स डालूँगी, ठीक है। इसके अलावा जो है परीक्षा केंद्र में जो भी परीक्षा केंद्र, ठीक है, आ, मतलब आप समझिए बोर्ड द्वारा निर्धारित किया जाएगा, उसी को वही मान्य होगा, उस पर कोई ऑब्जेक्शन आप नहीं उठा सकते, ठीक है। तो ये सारी डिटेल है। आगे चलते हैं, देखिए, और मिनिमम एज क्राइटेरिया जो है ट्वेंटी वन ईयर्स है, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये यहाँ पर कॉलम जो फर्स्ट कॉलम है इसमें सब्जेक्ट्स हैं, यहाँ हिंदी, गणित, गृह विज्ञान और इंग्लिश है। बीच में अर्हता यानी कि आपकी क्वालिफिकेशंस हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर जो है ये डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन जो थर्ड में है, ठीक है, डिज़ायरेबल है यानी कि आपको होना अगर होगा तो आपको इसके पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है, अगर नहीं है फिर भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो हिंदी में यहाँ पर देख लीजिए, हिंदी में जो है एमए तथा संस्कृत के साथ बीए, यानी कि आप हिंदी में या तो एमए हो या अगर बीए हो तो उसमें संस्कृत सब्जेक्ट होना मस्ट है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी यहाँ पर कैट मतलब क्वालिफिकेशन या या मतलब ऑप्शनल में दे रखी है। इसके अलावा अगर आप बीएड हैं या एमएड हैं या आपने पीएचडी करी है हिंदी में तो आपको उसके पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। मतलब कि आपका जो <clears throat> ओवरऑल रिटर्न एग्ज़ाम है उसमें जो मार्क्स आएँगे उसमें आपको कुछ वेटेज आपकी इस क्वालिफिकेशन की मिल जाएगी। इसके अलावा मैथ में देखिए, मैथ में आप एमए हो <clears throat> या फिर आप एमएससी हैं, ठीक है, और गणित में त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम सहित बीए अथवा बीएससी, ठीक है, ये होना चाहिए आपको मैथ सब्जेक्ट के साथ में। इसके अलावा आप एमएड और बीएड भी हो सकते हैं और पीएचडी हो सकते हैं, उसके लिए आपको अलग से पॉइंट्स मिल जाएँगे। इस तरह से गृह विज्ञान की डिटेल है यहाँ पर देख लीजिए, और यहाँ पर इंग्लिश की भी डिटेल है। तो ये सारी डिटेल आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके अपनी देख सकते हैं। अगर आप इस क्राइटेरिया में आते हैं तो आप जो है ज़रूर फिल करिए, क्योंकि देखिए एक तो क्या चीज़ देखनी होती है जब भी कोई वैकेंसी हो कि आपका जो सब्जेक्ट है उसमें है या नहीं, ठीक है, क्वालिफिकेशन आपको सूट कर रही है कि नहीं, आपके जो भी आपकी स्टडी वाइज रही है, और इसके अलावा उसकी <clears throat> जो एज लिमिट वो वो क्या है, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे शीट पे चलते हैं और सब्जेक्ट्स की भी डिटेल होगी वहाँ पर, वो मैं दिखा देती हूँ आपको।
अब ये जो शीट है इस पर मैं आपको दिखा रही हूँ सारे के सारे जो भी भी पीजीटी और बालक वर्ग और बालिका वर्ग के जितनी भी सीट्स हैं, ठीक है, according to the category wise, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऊपर लिस्ट है ये जो है बालक वर्ग की है और नीचे जो लिस्ट है ये बालिका वर्ग की है, ठीक है। ये है बालक वर्ग की और ये बालिका वर्ग की लिस्ट है। यहाँ पर एक एक करके हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं, या आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको टोटल नंबर ऑफ सीट्स, ठीक है, दोनों में और कैटेगरी वाइज जितनी भी सीट्स हैं ये सारी की सारी पता चल जाएंगी। यहाँ पर देखिए हिंदी जो है उसमें general category twenty two hundred thirteen, O B C ninety और S C category fifty eight, S T जो है टू है और टोटल जो पोस्ट हैं हिंदी की वो थ्री सिक्सटी थ्री हैं, ठीक है। गणित में यानी मैथ में सिक्सटी फाइव जनरल है और ट्वेंटी टू जो है ओबीसी है, इलेवन एससी कैटेगरी की है और एसटी कैटेगरी की इसमें नहीं है। टोटल जो सीट है वो नाइन्टी एट है यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह गृह विज्ञान है, अर्थशास्त्र है, इतिहास है, इंग्लिश है, कला और नागरिक शास्त्र, भूगोल, मनोविज्ञान, सारी की सारी जो है कैटेगरी वाइज यहाँ पर डिटेल दे रखी है। इसके अलावा बालिका वर्ग में भी है। बालिका वर्ग में जो है नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स आप देख रहे हैं इसके कंपैरेटिवली कम है। बालक वर्ग में आपके ट्वेंटी वन जो है सब्जेक्ट कवर हुए हैं और बालिका वर्ग में आपके नाइनटीन सब्जेक्ट्स के टीचर्स के लिए वैकेंसी है। तो इसको आप अच्छे से देख लें। यहाँ आपको आपका subject, number of the seats according to the category and total number of seats भी यहाँ पर दिख जाएंगी। एक बार चाहे इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो इस तरह से आप अपना सब्जेक्ट देख लीजिए। एक बार फिर दोबारा से बता देती हूँ, बालक वर्ग और बालिका वर्ग जो है ये आपके लिए नहीं है कि आप अगर पुरुष हैं तो इसमें भरेंगे और स्त्री हैं तो इसमें भरेंगे, ठीक है। ये किस लिए है, ये स्कूल के जो होते हैं कि ये जो बॉयज़ स्कूल है या गर्ल्स स्कूल है उस तरह से है ये, ठीक है। तो कोई भी चाहे कोई भी जेंडर है वो बालक वर्ग के लिए भी भर सकते हैं और बालिका वर्ग के लिए भी भर सकते हैं, पर एक, एक सब्जेक्ट के लिए आप एक ही से भरेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जो है economics के लिए भरना चाहते हैं और आपने जो है बालक वर्ग से economics के लिए, अर्थशास्त्र के लिए भर दिया है, तो आप बालिका वर्ग से उस सब्जेक्ट के लिए नहीं जाएंगे। अगर आप बालिका वर्ग में जाएंगे तो आप किसी और सब्जेक्ट के लिए जाएंगे और एक पर्सन एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के लिए फॉर्म को फिल कर सकता है, लेकिन उसका वर्ग जो है अलग-अलग, आपको सब्जेक्ट अलग होगा और इसके अलावा अलग वर्ग से भी होगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट पे मूव करते हैं।
अब यहाँ इंग्लिश है, ठीक है, जो मैंने पहले शीट में दिखाई थे, और यहाँ पर कला कला जो है आपका इस सब्जेक्ट का भी यहाँ पर देखिए इंटरमीडिएट परीक्षा सहित राजकीय कला या शिल्प विद्यालय Lucknow arts masters training certificate होना चाहिए अथवा प्राविधिक कला के साथ इंटरमीडिएट परीक्षा तथा निम्नलिखित में से कोई एक, यानी आपको ड्राइंग या पेंटिंग में बीए हो, ठीक है, या कला भवन शांति निकेतन फाइन आर्ट्स का आपका डिप्लोमा हो, यानी कि आपको या तो आपने बीए करा हो आर्ट्स में, ठीक है, या फिर आप फाइन आर्ट्स का अगर आपने डिप्लोमा किया है लेकिन उसके लिए स्पेसिफिक है कि कला भवन या शांति निकेतन से किया हो, या फिर कलकत्ता फाइनल यहाँ ड्राइंग टीचरशिप परीक्षा ली हो, या लाहौर के मेयो स्कूल ऑफ आर्ट्स की टीचर्स सीनियर सर्टिफिकेट परीक्षा। ये स्पेसिफिक इन्होंने इंस्टीट्यूशन बताए हैं कि अगर आपने यहाँ से किया हो, या तो आपने आर्ट में बीए किया हो या फिर आपने इन स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन से ये डिग्री ली है तो ही ये आप एलिजिबल हो पाएंगे इस पोस्ट के लिए। चलिए मूव करते हैं और आपके और सब्जेक्ट्स भी देख लेते हैं। यहाँ पर संस्कृत का है, संस्कृत भाषा में एमए प्रशिक्षण, ठीक है, वरी वरीयमान अथवा राष्ट्रीय राजकीय संस्कृत कॉलेज वाराणसी से आपने बीए की डिग्री ली हो। इसके अलावा वाणिज्य में एमकॉम होना चाहिए, एमकॉम की डिग्री अगर आपने ली है, ठीक है। एमएससी आप ये जो है कृषि में, एग्रीकल्चर में आपने एमएससी करी हो, ये और शारीरिक शिक्षा यानी कि आपको फिजिकल एजुकेशन का टीचर बनने के लिए आपने स्नातक यानी कि बीए करा हो, राज्य सरकार से द्वारा मान्यता प्राप्त व्यायाम शिक्षा में डिप्लोमा, यानी इनसे अगर राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त कोई इंस्टीट्यूशन है और वहाँ से आपने डिप्लोमा करा है तो वो मान्य होगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा नोटिस है, वो भी आपको ध्यान से पढ़ लेना है। ये सारी की सारी डिज़ायरेबल है, यानी कि अगर ये होती हैं तो आपको पॉइंट्स मिलेंगे। चलिए मूव करते हैं और सब्जेक्ट्स देख लेते हैं। इस शीट पे आपका संगीत गायन एवं संगीत वादन, ठीक है, यानी कि आपको सिंगिंग और आपका म्यूज़िक दोनों ही आएगा। संगीत में एमए होना चाहिए या लखनऊ में निपुण परीक्षा आपने पास करी होनी चाहिए, या प्रयागराज से, इलाहाबाद से प्रवीण परीक्षा, इनके अलग अलग कैटेगरी होती है कि नवीन है कि प्रवीण है, इस तरह की सब सारे आपको बता रखा है। इसके अलावा अलग अलग विद्यापीठ का भी डिटेल है यहाँ पर, आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो आप कितना इसके लिए एलिजिबल है आपको पता चल जाएगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
यहाँ पर सब्जेक्ट्स आपके सारे हैं, अर्थशास्त्र है, तर्कशास्त्र है, नागरिक शास्त्र है, इतिहास है और भूगोल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अर्थशास्त्र में आपका एमकॉम होना चाहिए, ठीक है, या फिर आप अकाउंट के सॉरी economics के साथ आपका एमकॉम हो, या फिर आपने एमए अर्थशास्त्र में किया है, ठीक है। इसके अलावा तर्कशास्त्र में भी दर्शन शास्त्र में एमए हो या बीए हो और त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम दर्शन शास्त्र सहित साथ में इंटरमीडिएट अथवा बीए अथवा एमए में तर्कशास्त्र एवं ऐच्छिक विषय रहा हो, यानी कि आप उसी से आपने ऑनर्स किया है या फिर आपके सभी सब्जेक्ट्सों में एक सब्जेक्ट ये भी रहा हो। उसके बाद नागरिक शास्त्र है, एमए में आपने <clears throat> जो राजनीति से एमए की हो या जो आपका बीए का तीन साल का पाठ्यक्रम है उसमें राजनीति एक विषय रहा हो, ठीक है। इसके अलावा जो आपका आ, है ये इतिहास, इतिहास में आपने एमए करा हो, ठीक है, या फिर जो आपका प्राचीन भारतीय इतिहास में एमए हो और इतिहास में त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम जो आपका बीए डिग्री है, ठीक है, उसमें एक ये सब्जेक्ट रहा हो। और भूगोल में एमए अथवा एमएससी, भूगोल में आपने एमए करा हो या एमएससी भी करा हो, एमएससी अगर आपने उसे ऑनर्स किया है, और भूगोल में या फिर आपका बीए है तो उसमें एक सब्जेक्ट ये भूगोल रहा हो। तो ये सारी डिटेल है। अलग अलग सब्जेक्ट के पीजीटी का जो है अलग अलग सब्जेक्ट के यहाँ पर देखिए दे रखा है, इतिहास के लिए अलग, भूगोल के लिए अलग, ठीक है, और नागरिक शास्त्र के लिए अलग दे रखा है। मतलब स्पेसिफिक सब्जेक्ट वाइज जो है पीजीटी की पोस्ट है। तो आई थिंक ये डिटेल आपके लिए सफिशेंट होगी। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने एलिजिबिलिटी और पोस्ट और सारी की सारी बाकी डिटेल जो डेट वाइज थी, क्या पेपर होना है, ये सब डाल दिया है। फॉर्म वगैरह की जो है पीडीएफ पीडीएफ आप ले सकते हैं वेबसाइट पर जाके वहाँ से। और थर्टीएथ नवंबर जो है लास्ट डेट है, तो इसको श्योर जो है भर लें। चलिए तो फिर हैव अ नाइस डे और जल्दी से जल्दी से भर लीजिए। Thanks for watching the video, please subscribe and share करना ना भूलें। ओके जी।